झारखंड में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा की तैयारियाँ लगातार जारी हैं। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री और झारखंड चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान लगातार झारखंड के दौरे पर रहते हैं। केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान से बातचीत की हमारे संवाददाता सोमेश पटेल ने।
झारखंड में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा ने अपनी पूरी तैयारी कर ली है। इस वक्त हमसे बातचीत करने के लिए केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं, उनसे बातचीत करेंगे।
भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह तैयार है। हर विधानसभा क्षेत्रों में हमारे सम्मेलन हो गए और कार्यकर्ता संकल्पबद्ध हो चुका है। सरकार को बदलना है और इसके लिए हमारे कार्यकर्ता पूरी तरह से तैयार हैं।
राज्य में भ्रष्टाचार एक बड़ा मुद्दा है, दूसरी तरफ कानून व्यवस्था पे भी सवाल उठ रहे हैं। यहाँ पर जो झारखंड में सरकार,
कानून है ना व्यवस्था है या क्या बचा है, कुछ है ही नहीं है। पैसे लाओ, ऑर्डर ले जाओ, ये लाइन ऑर्डर का मतलब है। और भ्रष्टाचार भी ऐसा कि नोटों के पहाड़ निकल रहे हैं। एक तरफ यहाँ पहाड़ के पहाड़ गायब हो रहे हैं खनन के नाम पर, और दूसरी तरफ नोटों के पहाड़ मिल रहे हैं। झारखंड जैसी लूट मैंने अपनी जिंदगी में किसी राज्य में नहीं देखी।
आने वाले विधानसभा चुनाव में बीजेपी किन मुद्दों को लेकर जा रही है जनता के बीच?
मुद्दा है सुरक्षा का झारखंड की, मुद्दा है झारखंड की अस्मिता बचाने का, मुद्दा है वादा खिलाफी का। इन्होंने कहा था पाँच लाख लोगों को रोजगार देंगे, एक नौकरी नहीं मिली, बेरोजगारी भत्ता नहीं मिला। इन्होंने कहा था कि दो लाख रुपया तक घर खर्च के, चूल्हा खर्च के लिए बहनों को दिया जाएगा, एक धेला दिया क्या? एक वादा पूरा नहीं किया। बहनों को पचास लाख तक की जमीन खरीदने पर रजिस्ट्री शुल्क केवल एक रुपया लगता था, वो सुविधा छीन ली। विकास ठप्प पड़ा हुआ है।
झारखंड विधानसभा चुनाव में बीजेपी जीत हासिल करती है तो क्या बड़ा फैसला होगा?
भारतीय जनता पार्टी अपना संकल्प पत्र बना रही है। समाज के हर वर्ग से हम चर्चा करेंगे और झारखंड की जन आकांक्षाओं को पूरा करने का हमारा संकल्प पत्र होगा, उसकी तैयारी हमने प्रारंभ कर दी है।
ये थे केंद्रीय मंत्री शिवराज चौहान, जो डीडी न्यूज से अलग अलग मुद्दों पर बात कर रहे थे। अपने कैमरा सहयोगी विकास के साथ सोमेश पटेल, डी डी न्यूज़, रांची।